Patna Sahib लोकसभा में इस बार राजनीति बड़ी दिलचस्प होने वाली है और ये जो लड़ाई है वो बहुत ही बेहतर होगी, इसलिए कि सियासी जंग का आगाज हो चुका है और लोगों की निगाह पटना साहिब लोकसभा पर है, इसलिए कि यहाँ से कभी शत्रुघ्न सिन्हा उम्मीदवार हुआ करते थे, लेकिन इस बार भारतीय जनता पार्टी ने भी अपने उम्मीदवार को बदलने का फैसला लिया है, यानी रविशंकर प्रसाद का पत्ता लगभग कट गया है, यह खबर हमने आपको बताई। वहां पर ऋतुराज सिन्हा जो है भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार होंगे, ये बात लगभग तय मानी जा रही है। तो सवाल ये उठ रहा था कि जब तृणमूल कांग्रेस के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है शत्रुघ्न सिन्हा, तो यहां पर कौन आएगा? कोई ना कोई तो आएगा जो ऋतुराज सिन्हा के मुकाबले में खड़ा होगा। तो इस बात का हम आपको खुलासा कर रहे हैं, बताना चाह रहे हैं कि पटना साहिब से चुनावी मैदान में होंगे ट्रेंडिंग स्टार कहे जाने वाले भोजपुरी के खेसारी लाल यादव। यानी खेसारी लाल यादव को भी चुनाव लड़ने का शौक था और हमने आपको दिखाया कि जनविश्वास यात्रा के दौरान जब शाम को प्रोग्राम हुआ गांधी मैदान जाने से पहले, इस दौरान तेजस्वी प्रसाद यादव ने यह कहा था कि जिस तरह हम लोग सेवा कर रहे हैं उसी तरह खेसारी भी लोगों की सेवा करना चाहते हैं। हालांकि भोजपुरी में बड़ा नाम है उनका, लोग बड़ा प्यार करते हैं उनसे, बड़ा अच्छा अच्छा गाना उन्होंने गाया है और लालटेन के लिए, लालू यादव के लिए, तेजस्वी यादव के लिए कई सारे गाने उन्होंने गाए हैं। तो ये बात लगभग लगभग तय मानी जा रही है कि खेसारी लाल यादव चुनावी मैदान में होंगे और वो भी राजधानी पटना के पटना साहिब लोकसभा से वो लालटेन जलाएंगे। हालांकि लोगों को यह कहना था कि आखिरकार यहां पर ये सीट क्या होगी, और ये भी हो सकता है कि खेसारी लाल यादव कांग्रेस के टिकट पे चुनाव लड़े, यानी वो गठबंधन के उम्मीदवार होंगे, ये बात तो लगभग तय है। इसलिए कि इस मसले पर कई बार उनकी मुलाकात राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव से हो चुकी है और कहा जा रहा है कि अगर खेसारी लाल यादव चुनावी मैदान में आते हैं तो ऋतुराज सिन्हा यानी भारतीय जनता पार्टी के लिए मुश्किलें खड़ी हो सकती हैं। उसकी वजह यह है, कई तरह के तर्क दिए जा रहे हैं कि खेसारी लाल एक बड़ा नाम है, जाना पहचाना चेहरा है और खास तौर से जो पटना साहिब का इलाका है वहां पर युवाओं की बड़ी संख्या है और कहा जा रहा है कि युवा वो किसी भी जात के हो, किसी भी धर्म के हो, खेसारी लाल यादव को स्टार मानते हैं, भोजपुरी स्टार होने के नाते प्यार करते हैं। अभिनेता के दिल में जो जगह बनाते हैं लोग या अभिनेता जो लोगों के दिल में जगह बनाता है, वहां कोई सरहद नहीं होती, कोई जात नहीं होता, कोई इलाका नहीं होता, कोई मजहब नहीं होता। इसलिए कहा जा रहा है कि खेसारी लाल यादव को युवाओं का भारी समर्थन मिल सकता है और खेसारी लाल यादव उस चुनावी मैदान में होंगे तो मामला बड़ा दिलचस्प हो सकता है। तो कुल मिलाकर के जो आरजेडी है, गठबंधन है, अपने उम्मीदवार तय करने में भले ही समय लगा रही है, लेकिन कहा यह जा रहा है कि बहुत संजीदगी से, बहुत बारीकी से, गंभीरता से राजनीति में अभिनेता और नेता का चुनाव किया जाता है और वही चीज देखने को मिल रही है कि पटना साहिब लोकसभा क्षेत्र से खेसारी लाल यादव चुनावी मैदान में होंगे, ऋतुराज सिन्हा की दावेदारी मजबूत है और वो वहां पर चुनाव लड़ेंगे भारतीय जनता पार्टी से और इधर खेसारी लाल यादव इंडिया गठबंधन की तरफ से चुनावी मैदान में होंगे। तो मुकाबला बड़ा दिलचस्प होगा और वो सारी कहानी और सारी तस्वीर हम आपको दिखाएंगे। फिलहाल इस खबर में इतना ही। नमस्कार।